अभ्यास चौवन। महोदय, मैं कानून मंत्री जी से कहना चाहता हूँ कि परिवार नियोजन का कार्य अगर इस मुल्क में नहीं हुआ तो इस देश में यह जनता सरकार तो क्या ऐसी हजार जनता सरकारें आ जाए, इस समस्या का हल नहीं ढूंढ पाएगी। हमारे हिंदुस्तान की जनसंख्या का एक तिहाई अमेरिका की जनसंख्या है। हिंदुस्तान से अमेरिका का क्षेत्रफल चार गुना बड़ा है और हिंदुस्तान से रूस का क्षेत्रफल सात गुना बड़ा है। हिंदुस्तान की जनसंख्या अधिक होने से उसमें जो भी विकास के काम हुए हैं वे दिखाई नहीं देते। समाप्त। Paragraph change. उपसभापति जी, कानून मंत्री जी कहते हैं कि लोकतंत्र की स्थापना करने के लिए हम कोई जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे। आप दिल्ली स्टेशन पर जाइए, वहाँ पर भी प्लेटफॉर्म पर एक लाख आदमी सोए मिलेंगे। यह है आपका लोकतंत्र। आप रेलों में द्वितीय श्रेणी के डिब्बे को देखें तो लगेगा कि जैसे आदमियों की एक बाढ़ सी आ गई है। आज आप स्कूलों में जाइए, वहाँ भी भर्ती के लिए जगह नहीं है। कॉलेज में जाइए, वहाँ भी भर्ती के लिए जगह नहीं है। नौकरियों के लिए इस मुल्क के अंदर दस करोड़ बेकार फैले हुए हैं। इस मुल्क के अंदर आज यह स्थिति हो गई है कि आप किसी भी बस स्टैंड पर चले जाइए, आपको जगह नहीं मिलेगी। बसों में कोई जगह नहीं है, रेलों में जगह नहीं है, प्लेटफार्मों पर लोगों को सोने के लिए जगह नहीं मिलती है। दिल्ली और लखनऊ जैसे बड़े शहरों में रहने के लिए मकानों की महान समस्या पैदा हो गई है।
लाखों लोग कलकत्ता के फुटपाथों पर सोए रहते हैं। आज हमारे देश में जनसंख्या की समस्या पूरे राष्ट्र की समस्या बन गई है। मैं समझता हूँ कि जब तक इस देश के सभी दल युद्ध स्तर पर इस समस्या का हल ढूँढने की कोशिश नहीं करेंगे, तब तक यह समस्या हल नहीं हो सकती है। हमारे देश में परिवार नियोजन का कार्य सबसे महान कार्य है। जब तक इस कार्य को युद्ध स्तर पर नहीं किया जाएगा, तब तक जनसंख्या की समस्या हमारे देश में हल नहीं हो सकती है। यह बात मेरी समझ में नहीं आती है। मैं यह स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूँ कि लोकशाही की बात करने वाले अगर समाजवाद की दिशा में कोई कदम नहीं बढ़ाएँगे तो लोकशाही को कोई नहीं बचा सकता है। Paragraph change. आदरणीय उपसभापति महोदय, जनता पार्टी की सरकार जब से सत्ता में आई है, तब से इन्होंने न तो रेडियो के माध्यम से जनसंख्या पर नियंत्रण करने के लिए कोई प्रचार किया है और न ही परिवार नियोजन से क्या लाभ है उसके संबंध में रेडियो पर या अखबारों में कोई प्रचार किया है। आज आवश्यकता इस बात की है कि जनता को परिवार नियोजन के बारे में शिक्षित किया जाए। आज अखबारों के अंदर और रेडियो पर इस बात का प्रचार नहीं किया जाता है कि अधिक बच्चे होने से क्या नुकसान होता है और बाल विवाह करने से क्या हानियाँ होती हैं। जब से जनता पार्टी की सरकार सत्ता में प्रगति रुक गई।